Hello my dear friends, welcome back to your own channel Dreams World Live Digital Life. तो आप लोगों का स्वागत है चैप्टर वन के अंदर। जैसा कि मैंने आप लोगों से प्रॉमिस किया था, हम लोग एक सीरीज बना रहे हैं पूरी की पूरी। इस सीरीज में हम लोग डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से आप लोग अपनी इनकम को जीरो से स्टार्ट करके दो लाख तीन लाख रुपए महीने तक लेकर के जा सकते हैं, वो भी केवल तीन से चार महीने के अंदर। तो इस पूरी सीरीज में मैं आप लोगों को सिखाने वाला हूं। तो आप चैप्टर वन में हैं, तो चैप्टर वन में हम बहुत सारी चीजें जानेंगे। तो सबसे पहले आगे बढ़ने से भी पहले हम लोग ये जानेंगे कि एक्चुअली में Financial Freedom होती क्या है, है ना, और हमें चाहिए क्यों, हम लोग ये चीज़ें क्यों अचीव करना चाहते हैं, इस चीज़ के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे ताकि आगे हमारा मोटिव क्लियर रहे कि हम लोगों को पैसा चाहिए क्यों, कितना पैसा चाहिए। जब ये क्लियर होगा तभी तो पैसा आएगा ना, राइट। तो चलिए सबसे पहले हम लोग जानते हैं चैप्टर वन में कि Financial Freedom एक्चुअली में है क्या। अगर मैं बात करूं Financial Freedom की, देखिए Financial Freedom क्या है, हम सब लोगों ने बहुत सारी ट्रेनिंग्स में सुना है, बहुत सारी बुक में पढ़ा है, बहुत सारे लोगों के मुंह से सुना है, फाइनेंशियली फ्री हो जाओ, Financial Freedom आपको मिलेगी, ये सब कुछ हम लोगों ने सुना है। क्या जानते हैं एक्चुअली में कि Financial Freedom होती क्या है? चलिए मैं बता देता हूँ कि Financial Freedom होती क्या है। बेसिकली अगर मैं अपनी लैंग्वेज में बात करूँ, देखिए Financial Freedom का सिर्फ इतना सा मतलब है कि जब आपकी जेब में इतना पैसा हो कि आपको कुछ भी खरीदने के लिए अपने बजट में सेक्रीफाइस ना करना पड़े, कुछ चीज़ों को आपको छोड़ करके जो कहते हैं ना रिप्लेसमेंट ना करना पड़े, मतलब जो खरीदना है तो आप खरीद लें, ठीक है, तो उसको बोलते हैं बेसिकली Financial Freedom. अगर सिंपल लैंग्वेज में हम बात करें, इसकी टेक्निकल लैंग्वेज में हम बिल्कुल नहीं जाएंगे। टेक्निकल लैंग्वेज में ना किताबों में पढ़ लीजिए, बहुत सारे मोटिवेशनल स्पीकर्स आपको बता देंगे, बहुत सारे ट्रेनर्स आपको बता देंगे, तो टेक्निकल लैंग्वेज में हम लोग नहीं जाएंगे, हम लोग सिंपल लैंग्वेज में बात करेंगे। और ये सीरीज बिल्कुल जितना सिंपल हो सकता है मैं बनाऊंगा ताकि हर एक व्यक्ति के काम आ सके। कोई भी व्यक्ति जो इस सीरीज को सुनेगा, मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं जो पॉइंट्स मैं बताने वाला हूं इस सीरीज के अंदर, अगर आप इंप्लीमेंट कर लेंगे तीन से चार महीने के अंदर आपकी लाख, डेढ़ लाख, दो लाख रुपए की इनकम हो जाएगी गारंटेड, राइट। क्योंकि ये जो चीजें मैं आपको बताने वाला हूं ना, इन चीजों ने एक्चुअली में मेरी लाइफ में बदलाव लेकर के आए हैं। ये चीज़ों की वजह से ही आज मैं इतना अच्छा खासा अर्न कर पा रहा हूँ। मेरी खुद की कंपनी है, खुद की एकेडमी चलाता हूँ, एफिलिएट मार्केटिंग करता हूँ और भी बहुत सारी चीज़ें मैं करता हूँ। तो मैं आप लोगों को बताऊंगा आगे चल करके कि क्या-क्या चीज़ें हमें करनी चाहिए। ओके, चलिए सबसे पहले ये तो आपको पता लग गया कि Financial Freedom क्या है। तो Financial Freedom का मतलब ये बिल्कुल भी नहीं कि सौ, दो सौ, पाँच सौ करोड़ रुपए के पीछे आप दौड़ते रहें, नहीं, सिर्फ इतना सा मतलब है कि जो आपकी ज़रूरत है उसको आप पूरा कर सके बिना सोचे समझे, सिंपल, राइट। इसके बाद हम लोगों को पैसा चाहिए क्यों? एक लग्जरी घर के लिए कि हम लोगों को लग्जरी घर चाहिए, राइट, इसलिए हम लोगों को पैसा चाहिए। लग्जरी कार हमें खरीदनी है, लग्जरी लाइफस्टाइल, फॉरेन टूर्स हमें चाहिए, है ना। ये सब लोग हमें बोल करके ना बहुत सारी चीज़ें Market में ऐसे चल रही हैं इन सब चीज़ों का झांसा दे करके हम लोगों से ऐसे काम करवाए जाते हैं जो हमें पसंद नहीं है, जो हमारा पैशन नहीं है, जो हमारा टैलेंट नहीं है, फिर भी हमें करने पड़ते हैं, क्योंकि हम लोगों को ना वो सपने दिखा दिए जाते हैं कि आपको यहाँ पे लग्जरी घर मिलेगा, लग्जरी कार मिलेगी, राइट, लग्जरी लाइफस्टाइल होगा, ये सब कुछ दिखाया जाता है। और होता क्या है, घिसरे होते हैं वहाँ पे हम लोग। <laughs> तो मेन चीज़ क्या है, आपको ये सारी चीज़ें मिलेगी, लेकिन पैसा हमें बेसिकली इन्हीं चीज़ों के लिए चाहिए। घर खरीदना है, कार खरीदनी है, और थोड़ी सी विदेश यात्राएं हो जाए तो अच्छा है, अच्छी एजुकेशन मिल जाए, हमें भी मिल जाए प्लस हमारे बच्चों को भी मिल जाए, तो इसलिए हमें पैसा चाहिए होता है। इसके अलावा और कोई काम नहीं है पैसे का, सिंपल चीज़ है, ठीक है। कहते हैं ना कि पैसा सब कुछ नहीं है, बहुत सारे लोगों को सुना होगा आपने बोलते हुए। ये शब्दावली किन लोगों की पता है? ये शब्दावली केवल और केवल उन्हीं लोगों की है जो अपने जीवन में कुछ नहीं कर पाए। सिंपल, जो लोग अपने जीवन में कुछ ना कुछ किए हैं वो लोग आपको ये कभी नहीं बोलेंगे कि पैसा सब कुछ नहीं है, क्योंकि ये बात तो आप भी अच्छे से जानते हैं। आज की डेट में अगर आपकी जेब में पैसा है तो आपको सब पूछते हैं भाई कैसा है। अगर आपकी जेब में पैसा नहीं है तो कोई पूछने वाला नहीं है कि कैसा है, राइट। तो सिंपल सी चीज़ है, पैसा जेब में होना सबसे पहली चीज़ है। तो आपकी जेब में पैसा होगा तो आपके पास सब कुछ होगा, राइट। तो पैसा तो मेन है। अब हम इसी चीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे आगे चल करके कि पैसा आए कहाँ से। लग्जरी घर भी आएगा, गाड़ी भी आएगी, ठीक है, लाइफस्टाइल भी आएगा, लेकिन ये सब कुछ क्या आता है, स्टेप बाय स्टेप आता है, राइट। स्टेप बाय स्टेप, एकदम से कभी नहीं होगा आपके जीवन में कि एकदम से हो जाए। और इतना भी स्टेप बाय स्टेप या इतना भी स्लो कभी नहीं होगा कि आपको दो साल, चार साल, पाँच साल लग रहे हैं एक लाख रुपए कमाने में, इतना भी कभी नहीं होगा, क्योंकि हम लोग डिजिटल वर्ल्ड में जी रहे हैं। ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के अंदर आज हम लोग हैं। अगर ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी यानी कि डिजिटल वर्ल्ड में भी हम लोगों को मात्र एक लाख रुपए कमाने के लिए एक साल, दो साल, पाँच साल लगाने पड़ जाएं तो हमसे बड़ा मूर्ख इस दुनिया में कोई नहीं है। हमसे बड़ा मूर्ख इस दुनिया में कोई नहीं है। ये रियलिटी है। अब ये चीज़ें मैं क्यों बोल रहा हूँ? ये चीज़ें मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आज की डेट में ना बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स आप लोगों के लिए अवेलेबल हैं। वो प्लेटफॉर्म्स क्या हैं, अगर मैं बात करूँ इस चीज़ के बारे में, देखिए सबसे पहली चीज़ मैं आपको कुछ एग्जांपल्स देता हूँ, आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि वाकई ये प्लेटफॉर्म्स काम करते हैं या नहीं करते हैं, राइट। सबसे पहला प्लेटफॉर्म अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, देखिए Social Media पे हम बात करेंगे, हम फेसबुक की बात करते हैं। आमतौर पर आप सभी लोग फेसबुक को यूज़ करते हैं। अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो कहीं ना कहीं तो देख ही रहे होंगे, या तो यूट्यूब पे देख रहे होंगे, पेज पे देख रहे होंगे, फेसबुक पे देख रहे होंगे, है ना। और इसके अलावा आप यूट्यूब पे भी देख रहे होंगे, कहीं ना कहीं तो आप देख रहे होंगे। अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं मीन्स आप Social Media का इस्तेमाल करते हैं, राइट। अगर आप Social Media का इस्तेमाल कर रहे हैं तो इसका मतलब क्या है, आप इसके कंज्यूमर है। अभी आप ये वीडियो देख रहे हैं, क्या है, आप कंज्यूमर है, कंटेंट को कंज्यूम कर रहे हैं। अगर यहीं पे आप कंटेंट कंज्यूम करने के बजाय आप कंटेंट डिलीवर करना स्टार्ट कर दो तो होगा क्या, आपको पैसा मिलना स्टार्ट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि देखिए पैसा किस चीज का मिलता है पहले हम वो समझ लेते हैं, ठीक है। पैसा हमें उसी चीज का मिलता है जब हम अपने पास से कोई चीज किसी को देते हैं। जस्ट एग्जाम्पल, मान लीजिए फ़ोन है, ठीक है, अगर ये स्मार्टफोन मैं आपको दूंगा तो इसके बदले में कुछ ना कुछ पैसा तो आप मुझे देंगे, मतलब कुछ ना कुछ मैं सेल करूंगा आपको, तब मुझे पैसा मिलेगा। ये तो बिल्कुल क्लियर है, क्योंकि आज की डेट में विदाउट सेल आप पैसा नहीं कमा सकते। चाहे तो आप किसी प्रोडक्ट को सेल करिए, चाहे आप किसी सर्विस को सेल करिए। तो ये कॉन्सेप्ट पहले समझ लीजिए, क्योंकि इस पार्ट के अंदर अगर चैप्टर वन में आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि हमें पैसा किस चीज़ का मिलता है, तो आगे चल करके जो बाकी की सीरीज हम लोग देखेंगे, बाकी वीडियोस हम लोग देखेंगे, तो उसमें आपको ईजी रहेगा समझने में भी और कमाने में भी, ठीक है। तो मेन चीज़ है हमें पैसा किस चीज़ का मिलता है। जो ये पूरी की पूरी सीरीज मैं बनाने वाला हूँ, ये सीरीज केवल और केवल एक ही चीज़ पे आधारित होगी, वो है सेल, राइट। तो हम सेल के ऊपर ही काम करने वाले हैं, क्योंकि आज की डेट में किसी भी चीज़ का पैसा नहीं मिलता सेल्स को छोड़ करके, राइट। आप किसी कंपनी में जॉब करते हैं, वहां पे आप अपनी सर्विस को सेल करते हैं मालिक को, तब जाके आपकी सर्विस के बदले में मालिक आपको कुछ सैलरी देता है, सिंपल, राइट। इसके अलावा आप किसी mlm कंपनी के अंदर काम करते हैं तो वहां पे उस mlm कंपनी के प्रोडक्ट को सेल करते हैं आप, उस प्रोडक्ट के बदले में कुछ कमीशन आपको मिलता है, सेल, राइट। इसके अलावा ये वीडियो आप देख रहे हैं, मुझे भी इस वीडियो का पैसा मिल रहा है, राइट। ये पैसा मुझे मिल रहा है क्यों? क्योंकि आप इस कंटेंट को कंज्यूम कर रहे हैं। मैंने इस वीडियो को बनाने में मेहनत करी, आपको कंटेंट अच्छा लगा, आप वीडियो देख रहे हैं, तो उसके बदले में मुझे पैसा मिल रहा है, सिंपल है, राइट। तो ये क्या है? सेल है एक तरीके की। अब आपको ये देखना है कि आप किस तरीके की सेल करना पसंद करेंगे। आप किसी प्रोडक्ट को सेल करना पसंद करेंगे जिसके लिए बहुत ज़्यादा माथापच्ची होती है, आप लोगों के घर जाएं, उनको अच्छी सी प्रेजेंटेशन दें, उनको एक घंटा समझाएं और समझाने के बाद में ये सुन करके आ जाएं कि पापा से या मम्मी से पूछते हैं, हस्बैंड से पूछते हैं, वाइफ से पूछते हैं, सोच के बताऊंगा। क्या ये सुनने के लिए आप गए थे? नहीं। इस तरीके की सेल पसंद करेंगे? बिल्कुल नहीं, राइट। इसके बाद अगर मैं बात करूं दूसरे तरीके की सेल की, अगर हम बात करें, दूसरे तरीके की सेल है ऑनलाइन सेल, डिजिटल सेल, जिसमें आप एफिलिएट मार्केटिंग को इन्वॉल्व कर सकते हैं। यानी कि जैसे अमेजोन है, फ्लिपकार्ट है, इस तरीके की बहुत सारी कंपनीज हैं आज की डेट में। वो क्या करते हैं, आप उस कंपनी में एफिलिएट की तरह आप एसोसिएट हो जाइए, एफिलिएट बन जाइए किसी भी कंपनी के। अब आपने उस कंपनी के प्रोडक्ट के लिंक को उठाना है और लोगों के सामने शेयर करना है। अब किसी को प्रोडक्ट पसंद आया, किसी को फोटो पसंद आई तो वहां से बाय कर लेगा। तो इसमें आपके प्रेजेंटेशन का भी रोल होता है, है ना। अब एफिलिएट मार्केटिंग में भी प्रेजेंटेशन, यस ऑफ कोर्स, अगर आपकी प्रेजेंटेशन अच्छी होगी तो आपकी सेल ज़्यादा होगी, राइट। तो प्रेजेंटेशन भी यहाँ पे मस्ट है सेल के लिए। तो सेल के लिए क्या-क्या करना है वो सारी चीज़ें मैं सिखा चुका हूँ, पूरी की पूरी सीरीज़ बना चुका हूँ। अगर अभी तक आप लोगों ने नहीं देखा तो देखिए ज़रूर, राइट। तो वो सारी चीज़ें कहाँ पे मिलेंगी, वो सा-, अ, सेल्स कैसे करते हैं वो आपको हमारे एप्लीकेशन पे मिलेंगी। एप्लीकेशन कहाँ है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, जाइए डाउनलोड करिए और आराम से सीखिए किस तरीके से आप सेल कर सकते हैं, प्रेजेंटेशन कैसे की जा सकती है, वो सब कुछ वहाँ पे दिया है, राइट। तो हम लोग बात कर रहे थे सेल की, है ना। तो दूसरी एफिलिएट मार्केटिंग, तीसरी सेल होगी सर्विस। आप अपनी नॉलेज को सेल कर सकते हैं। अपनी नॉलेज को कैसे सेल किया जा सकता है? क्या सच में नॉलेज को सेल करके पैसा कमाया जा सकता है? यस, नॉलेज को सेल करके पैसा कमाया जा सकता है। किस तरीके से? जैसे मैं कमा रहा हूं। मैं कैसे कमा रहा हूं? मेरी खुद की कंपनी है dreams world the only solution के नाम से। ये कंपनी क्या करती है? ये कंपनी करती है जैसे कोई भी छोटे-छोटे ब्रांड होते हैं, ठीक है, किसी बार्बर की शॉप है, किराने की शॉप है, इनका हम बिजनेस बिल्ड करने में मदद करते हैं, इनकी वेबसाइट बना करके देते हैं, इनको क्या करते हैं, इनके एडवर्टीजमेंट चलाते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर अट्रैक्ट हो सके, है ना, मतलब सर्विस सेल करते हैं। इसके अलावा आप ये वीडियो देख रहे हैं, इस टाइप से वीडियोस बना करके यूट्यूब पे डालते हैं। जो हमारे पास नॉलेज है उस नॉलेज को लोगों को देते हैं। लोगों को फ्री में नॉलेज मिल रही है, लेकिन उसके अलावा यूट्यूब हमारे जो कंटेंट, हमारे कंटेंट पे अपना एडवर्टीजमेंट दिखा करके कुछ पैसे वो रखता है, कुछ हमें देता है। तो आपकी जेब से कुछ नहीं जा रहा, लेकिन यूट्यूब हमें पैसा दे रहा है इस चीज़ का भी, ठीक है। तो ये भी क्या है, सर्विस है। तो आप अपनी सर्विस दे करके भी पैसा कमा सकते हैं। तीनों में बेस्ट कौन सा मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर बताइए, आपको तीनों में से कौन सा बेस्ट ऑप्शन लगा सेल करने का। या तो आप प्रोडक्ट सेल करिए डायरेक्टली, या प्रोडक्ट सेल करिए इनडायरेक्टली लिंक के थ्रू, या आप अपनी सर्विस सेल करके घर बैठ करके आराम से कमाइए। तो हम लोग इन तीन कॉन्सेप्ट पे ही काम करने वाले, इन तीन सेल्स पे ही काम करने वाले हैं, ताकि अगले एक से डेढ़ महीने, दो महीने, तीन महीने के अंदर मैक्सिमम आप एक लाख, डेढ़ लाख, दो लाख रुपए कमा सके। और मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं, अगर आप इस सीरीज में मेरे साथ एंड तक बने रहे, आपने इस सीरीज को step by step chapter one से चैप्टर सिक्स तक पूरा देखा, कंप्लीट देखा और देख करके एक्शन लिया, तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं एक लाख रुपए आपकी जेब में आना स्टार्ट हो जाएगा। ये सीरीज मैंने इस तरीके से डिजाइन करी है। तो यहाँ पे हमने बहुत सारी चीज़ें देखी। हम लोग इस सीरीज में सिर्फ इस चैप्टर के अंदर सिर्फ बात करने आए थे किस चीज़ की, कि Financial Freedom हमें चाहिए क्यों, लेकिन उसके साथ में हमें फाइनेंस आएगा कैसे वो भी बात कर ली हम लोगों ने, है ना। तो सबसे पहली चीज़, आपको Financial Freedom क्यों चाहिए, ये आज का आपका होमवर्क है, क्योंकि हर एक चैप्टर के अंदर, हर एक वीडियो के अंदर मैं एक छोटा सा टास्क आपको दूंगा। अगर वो टास्क आप कंप्लीट कर लेंगे तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं आपको पैसा आएगा ही आएगा। उसकी मजबूरी बन जाएगी, उसकी किसकी, पैसे की मजबूरी बन जाएगी कि वो आपकी जेब तक पहुंचे, अगर ये टास्क कंप्लीट करेंगे तो। आज का आपका टास्क क्या है? आज का आपका टास्क है कि आपको क्या करना है, अपनी डायरी में लिखना है कि आपको कितना पैसा चाहिए, पर मंथ चाहिए, पर वीक चाहिए, पर डे चाहिए या पर ईयर चाहिए, कितना पैसा चाहिए वो आपको लिखना है, जिससे आपकी ज़रूरत पूरा हो जाए। अब ये अनवांटेड नहीं होना चाहिए, मतलब फालतू में कुछ भी नहीं कि मेरे को सौ करोड़ चाहिए, मेरे को दो सौ करोड़ चाहिए, मेरे को दो हज़ार करोड़ चाहिए। नहीं यार, अभी अपनी कंडीशन देखो, अगर आज आप जीरो पे हैं तो जीरो से सबसे पहले हमें एक रुपया कमाना सीखना है। पर डे एक रुपया कैसे कमाया जा सकता है, मैं पर मंथ की बात नहीं कर रहा। फिर उसके बाद सीखना है पर आवर एक रुपया कैसे कमाया जा सकता है, मतलब पूरे दिन का अगर आप देखेंगे कितना, चौबीस रुपए। फिर हमें सीखना है कि पर मिनट एक रुपए कैसे कमाया जा सकता है। जब आप पर सेकंड एक रुपया कमाना सीख जाएंगे, उसके बाद धीरे धीरे करके इनकम को बढ़ाएंगे, तब एक्चुअली में हमें Financial Freedom मिल सकती है, अदरवाइज नहीं मिल सकती। अगर हम ये सोचें कि मंथली बस इतना आ जाए, मंथली के चक्कर में पड़े रहेंगे, जिंदगी में नहीं कमा पाएंगे। हमें मंथली के चक्कर में नहीं पड़ना है, हमें डेली के इवन पर मिनट पर सेकंड का पैसा कमाना है, तब एक्चुअली में आप फाइनेंशियली फ्री हो सकते हैं। तो ये हम आगे चैप्टर्स में सीखेंगे। टास्क समझ आया? टास्क क्या है? सिंपल, आज आपको लिखना है आपका फाइनेंशियल गोल क्या है, आपको कितना पैसा चाहिए पर सेकंड का, राइट, और आज आपकी पर सेकंड की इनकम क्या है, ये आपको लिखना है। और मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के अंदर, तब तक के लिए bye bye guys, have a good day.